नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज है संडे और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संडे को हम करते हैं QnA सेशन, जिसमें epfo से जुड़े सवालों के जवाब मैं आपको वीडियो के माध्यम से देता हूं। वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर पीएफ से जुड़ा कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या epfo से जुड़े आपकी प्रॉब्लम है जिसका सॉल्यूशन आप मुझसे चाहते हैं तो आप मुझे INSTAGRAM पर ही मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। और आज की वीडियो का पहला सवाल है कि जॉब छोड़ने के बाद पीएफ का पैसा कैसे निकालें। तो इस सवाल का जवाब कुछ इस तरह है कि जॉब छोड़ने के बाद में आप ऑनलाइन क्लेम करके अपने पीएफ अकाउंट का पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन अगर इसके बारे में आप और ज़्यादा जानना चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ ये बता दूं कि जॉब छोड़ने के बाद में आप अपने पीएफ अकाउंट का पूरा पैसा निकाल सकते हैं। और पीएफ अकाउंट का पूरा पैसा निकालने के लिए आपको अपने पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट करना पड़ेगा। पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट अपडेट होने के बाद में आप full and final PF claim करके अपने पीएफ अकाउंट का पूरा पैसा निकाल सकते हैं। और आज की वीडियो का अगला सवाल है कि जितने पैसे निकालने के लिए एडवांस क्लेम किया था उतने पैसे नहीं मिले, ऐसा क्यों? तो जैसा कि आप एडवांस क्लेम के बारे में जानते ही हैं कि हम जॉब करते हुए भी अपने पीएफ अकाउंट से पैसा निकाल सकते हैं, इसके लिए हमें एडवांस क्लेम करना पड़ता है। अब कोई भी पीएफ मेंबर एडवांस क्लेम तभी करेगा जब उसे पैसों की जरूरत होगी और एडवांस क्लेम के जरिए वो उतना ही पैसा निकालना चाहेगा जितना पैसा उसे चाहिए। लेकिन काफ़ी सारे पीएफ मेंबर्स के साथ ऐसा होता है कि एडवांस क्लेम के जरिए वो जितना पैसा निकालना चाहते हैं उतना पैसा उन्हें नहीं मिलता है। तो मैं यहाँ आपको ये बता दूं कि एडवांस क्लेम के जरिए जो पैसा आपको मिलेगा वो इस बात पर डिपेंड करता है कि आपने किस एडवांस रीजन को सिलेक्ट करके एडवांस क्लेम किया है। क्योंकि एडवांस क्लेम के जरिए पीएफ अकाउंट से पैसा निकालने के लिए हमें एडवांस रीजन बताना पड़ता है, यानी कि हमें वो कारण बताना पड़ता है जिस कारण के चलते हम अपने पीएफ अकाउंट से एडवांस पैसा निकाल रहे हैं। और इन्हीं एडवांस रीजन पे ये डिपेंड करता है कि हमें अपने पीएफ अकाउंट से कितना एडवांस पैसा मिलेगा। और आज की वीडियो का अगला सवाल है, क्या एक एम्प्लॉय दो कंपनी में एक साथ जॉब कर सकता है? क्या दोनों ही जॉब में पीएफ अकाउंट ओपन करवा सकता है? तो इस सवाल का जवाब यह है कि एक एम्प्लॉय दो जगह जॉब कर सकता है, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन अगर दो जगह जॉब करके दोनों ही जगह पीएफ अकाउंट ओपन करवा सकता है या नहीं, तो इस सवाल का जवाब यह है कि एक व्यक्ति दो जगह जॉब तो कर सकता है, लेकिन दोनों ही जॉब में अपना पीएफ अकाउंट ओपन नहीं करवा सकता। इसके पीछे एक बहुत ही बड़ा कारण है। अगर आप उस कारण को जानना चाहते हैं कि एक व्यक्ति दो जगह जॉब तो कर सकता है लेकिन दो जगह पीएफ अकाउंट क्यों नहीं ओपन करवा सकता, अगर आप इस बात को जानना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने एक कंप्लीट और डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना दिया है। उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। और आज की वीडियो का अगला सवाल है, क्या उमंग ऐप से पीएफ क्लेम करने पर क्लेम जल्दी सेटल होते हैं?
तो इस सवाल का जवाब यह है कि उमंग ऐप के जरिए पीएफ क्लेम करने पर क्लेम जल्दी सेटल होगा, ये एक गलत जानकारी है, ऐसा नहीं होता है। चाहे आप पीएफ अकाउंट से क्लेम करें या फिर उमंग ऐप के जरिए क्लेम करें, क्लेम उतने ही दिनों में सेटल होगा जितना समय पीएफ क्लेम को सेटल होने में लगता है। बस यह ये होता है कि पीएफ अकाउंट के मुकाबले उमंग ऐप के जरिए पीएफ क्लेम करना थोड़ा आसान होता है, क्योंकि उमंग ऐप को आप अपने मोबाइल फोन में बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसकी मदद से आप आसानी से पीएफ क्लेम कर सकते हैं। अब उमंग ऐप के जरिए पीएफ क्लेम कैसे करते हैं, उसकी प्रोसेस क्या है, इसके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने एक कंप्लीट वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। और आज के वीडियो का आखिरी सवाल है कि construction of house advance reason को हम कितनी बार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस सवाल का जवाब देने से पहले तो मैं आपको construction of house advance reason के बारे में कुछ जानकारी बता देता हूं कि construction of house advance reason के जरिए आप एम्प्लॉयर शेयर का पैसा भी एडवांस क्लेम करके निकाल सकते हैं। लेकिन इस एडवांस रीजन को इस्तेमाल करने के लिए पीएफ मेंबर्स की पाँच साल की सर्विस कंप्लीट होना चाहिए, यानी कि अगर आपने लगातार पाँच साल तक जॉब की है तब आप CONSTRUCTION OF HOUSE वाले एडवांस रीजन को इस्तेमाल करके एडवांस क्लेम कर सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पर सवाल ये है कि construction of house advance reason को हम कितनी बार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस सवाल का जवाब ये है कि construction of house advance reason को आप सिर्फ और सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे आपकी सर्विस पाँच साल या फिर उससे ज़्यादा क्यों ना हो। लेकिन अगर आपने एक बार construction of house advance reason को इस्तेमाल कर लिया है तो आप दोबारा से इस एडवांस रीजन को इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो दोस्तों ये थे आज के वीडियो के सवाल और उनके जवाब। अगर पीएफ अकाउंट जुड़े आपके भी कुछ ऐसे सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या epfo जुड़ी आपकी प्रॉब्लम है जिसका सॉल्यूशन आप मुझसे चाहते हैं तो आप मुझे INSTAGRAM पर मैसेज कर सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक जरूर करें, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।